नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking news अपडेट्स के रूप में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। पीओके भारत का है, हम उसको लेकर रहेंगे, हमें कोई नहीं रोक सकता, बिहार में बोले गृह मंत्री अमित शाह, एटम बम से नहीं डरते। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव के सातवें व अंतिम चरण से पहले केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बिहार के काराकाट लोकसभा क्षेत्र के दाऊदनगर और सासाराम लोकसभा क्षेत्र से भभुआ में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। गृह मंत्री अमित शाह ने चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस कहती है कि पाकिस्तान के पास एटम बम है, उससे पीओके मत मांगो। मैं आज यहाँ से कहना चाहता हूँ कि पीओके भारत का है, रहेगा और हम उसको लेकर रहेंगे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। राहुल गांधी बोले, हिमाचल सरकार चोरी नहीं कर पाएंगे मोदी, प्रधानमंत्री भ्रष्टाचार का इपिक सेंटर, पीएम कहते हैं मेरा भगवान से डायरेक्ट कनेक्शन है। जी हां दोस्तों, कांग्रेस नेता राहुल गांधी रविवार को हिमाचल दौरे पर रहे। सबसे पहले उन्होंने सिरमौर के नाहन में शिमला लोकसभा सीट से उम्मीदवार विनोद सुल्तानपुरी के समर्थन में रैली की। इसके बाद वह ऊना पहुंचे। यहां उन्होंने हमीरपुर लोकसभा उम्मीदवार सतपाल रायजादा के समर्थन में रैली की। राहुल गांधी ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने अंबानी अडानी जैसे 22 परिवारों का 16 लाख करोड़ का कर्ज माफ किया। हिमाचल को आपदा में हुई तबाही से उबारने के लिए 9000 करोड़ रुपए नहीं दिए। 22,000 परिवार आपदा से प्रभावित हुए। हिमाचल के सेब का पैसा अडानी को पकड़ा दिया गया। वहीं उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने लोगों की परवाह नहीं की, 22 परिवारों को अरबपति जरूर बनाया। 24 साल मनरेगा का पैसा प्रधानमंत्री ने 22 बड़े औद्योगिक घरानों को पकड़ा दिया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। ओडिशा में बीजेपी कैंडिडेट पर ईवीएम में तोड़फोड़ करने का आरोप, गिरफ्तार कर भेजे गए जेल। जी हां दोस्तों, ओडिशा के खुर्दा में एक बीजेपी कैंडिडेट को ईवीएम से तोड़फोड़ करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। दरअसल दोस्तों, ईवीएम में खराबी के कारण उन्हें वोट डालने के लिए काफी देर तक लाइन में इंतजार करना पड़ा था। चिल्का के बीजेपी विधायक प्रशांत जगदेव को इस बार खुर्दा विधानसभा सीट से मैदान में उतारा गया है। ओडिशा में लोकसभा के साथ साथ विधानसभा का भी चुनाव हो रहा है। दोस्तों, यह घटना शनिवार को बेगुनिया विधानसभा क्षेत्र के बेलाघाट ब्लॉक के कोरीपटना के बूथ नंबर 114 पर हुई थी। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक प्रशांत जगदेव अपनी पत्नी के साथ बूथ पर गए थे, जहां पर ईवीएम खराब हुई। इस कारण वह गुस्से में ईवीएम को तोड़ते हुए देखे गए। इसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। प्रियंका गांधी बोली, मेरी शादी ठेठ पंजाबी परिवार में हुई, कहा सांस से पंजाबियत की बातें सीखी। प्रधानमंत्री सोच रहे हैं कि देश की महिलाएं बेवकूफ है। जी हां दोस्तों, पंजाब में कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने कहा कि मेरी शादी ठेठ पंजाबी परिवार में हुई है। बंटवारे के बाद मेरे ससुर ने पंजाब में अपना कारोबार शुरू किया। मैंने सांस से पंजाबियत सीखी है। मोदी जी की सरकार ने कुछ नहीं किया, जिसने अत्याचार किया मोदी जी उनके साथ खड़े रहे। प्रधानमंत्री ये सोच रहे हैं कि इस देश की सभी महिलाएं बेवकूफ है, मैं उन्हें कुछ भी कहूंगा तो यह मान लेगी। प्रियंका गांधी फतेहगढ़ साहिब में लोकसभा उम्मीदवार डॉक्टर अमीर सिंह और पटियाला में लोकसभा उम्मीदवार डॉक्टर धर्मवीर गांधी के समर्थन में रैली करने आई थी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। लुधियाना में अमित शाह की रैली से पहले हंगामा, किसानों ने किया सड़क जाम, गोबेक के नारे लगाए, पुलिस से धक्का मुक्की भी हुई। जी हाँ दोस्तों, जगराओं में लोकसभा चुनाव को लेकर लुधियाना से भाजपा के उम्मीदवार नवनीत सिंह बिट्टू के पक्ष में प्रचार व रैली करने से संबंधित देश के गृह मंत्री अमित शाह के आने की सूचना मिलने पर भड़के किसानों ने लुधियाना की तरफ़ रुख कर लिया। इसका पता चलते ही पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया। पुलिस ने जगराओं लुधियाना के बीच चौकीमान टोल प्लाजा को छावनी में बदलते हुए सील बंद कर दिया। इस दौरान किसानों को रोका गया, जिससे नाराज़ होकर किसानों ने जमकर भाजपा के खिलाफ भड़ास निकालते हुए अमित शाह वापस जाओ वापस जाओ का नारा लगाया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। नासिक में ज्वेलर के यहाँ मिला 26 करोड़ कैश, 90 करोड़ की बेनामी संपत्ति भी हुई जब्त। जी हाँ दोस्तों, आयकर विभाग ने नासिक के कनाडा कॉर्नर स्थित सुराणा ज्वेलर्स पर एक बड़ी छापेमारी की है। मालिक द्वारा कथित अघोषित लेन देन की खबर मिलने के बाद शुक्रवार को की गई कार्रवाई के दौरान सुराणा ज्वेलर्स के मालिक के आवास और उसकी निर्माण कंपनी महालक्ष्मी बिल्डर्स पर छापेमारी की गई। आयकर विभाग द्वारा मारे गए छापों में लगभग छब्बीस करोड़ रुपए नगद और नब्बे करोड़ रुपए की बेनामी संपत्ति के दस्तावेज़ जब्त किए गए हैं। वहीं दोस्तों, आयकर विभाग ने शनिवार सुबह सुबह ही ज्वेलरी स्टोर और मालिक के घर पर एक साथ छापेमारी की थी। अधिकारियों की कई टीमें दिन भर वित्तीय रिकॉर्ड लेन देन संबंधी डेटा और प्रासंगिक दस्तावेजों की जाँच कर रही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। स्वाति मालीवाल बोली, मुझे रेप हत्या की धमकियाँ मिल रही। ध्रुव राठी के वीडियो से यह और बड़ा आम आदमी पार्टी प्रवक्ता की तरह काम कर रहे हैं यूट्यूबर। जी हाँ दोस्तों, आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल ने रविवार 26 मई को यूट्यूबर ध्रुव राठी पर गंभीर आरोप लगाए। आम आदमी पार्टी सांसद ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा कि ध्रुव राठी ने मेरे खिलाफ वीडियो पोस्ट किया, इसके बाद मुझे रेप और हत्या की धमकियाँ मिल रही है। स्वाति मालीवाल ने कहा कि जब से मेरी पार्टी आम आदमी पार्टी के नेताओं और वॉलंटियर्स ने मेरे खिलाफ चरित्र हनन, भावनाएँ भड़काने और मुझे शर्मसार करने का अभियान चलाया है, तब से मुझे रेप और जान से मारने की धमकियाँ मिल रही है। यह तब से और बढ़ गया जब से यूट्यूबर ध्रुव राठी ने मेरे खिलाफ एक तरफा वीडियो पोस्ट किया। उसके जैसे लोग खुद को स्वतंत्र पत्रकार होने का दावा करते हैं, हालाँकि वो आम आदमी पार्टी प्रवक्ताओं की तरह काम कर रहे हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। यह मानव निर्मित आपदा, राजकोट अग्निकांड में 27 मौतों पर हाईकोर्ट ने लिया संज्ञान, नगर निगम से पूछा कैसे दी गई गेमिंग जोन को अनुमति। जी हां दोस्तों, गुजरात के राजकोट में टीआरपी गेम जोन में भीषण आग लगने से अब तक 27 लोगों की मौत हो चुकी है। इस मामले में हाईकोर्ट की स्पेशल ब्रांच के समक्ष सुनवाई हुई। जस्टिस बीरेन वैष्णव और देवेन देसाई की बेंच ने सुनवाई की। इस दौरान कोर्ट ने कहा कि यह मानव निर्मित आपदा है। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें, राजकोट अग्निकांड में मासूम बच्चों की जान जाने पर हाईकोर्ट ने स्वतः ही संज्ञान लिया है। कोर्ट ने कहा है कि गेमिंग जोन के निर्माण और संचालन के लिए नियमित और उचित नियमों का पालन नहीं किया गया। इसके साथ ही कोर्ट ने कहा कि अहमदाबाद में Sindhu Bhavan road, Sardar Patel ring road और एसजी हाईवे पर गेमिंग जोन सार्वजनिक सुरक्षा के लिए खतरा है। हाईकोर्ट ने अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत और राजकोट नगर निगम से स्पष्टीकरण भी मांगा है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। मलेशियाई विमान एम एच तीन सौ सत्तर को खोजने का तरीका मिला, आखिरी लोकेशन पर विस्फोट करके मिल सकती है क्रैश साइट। 10 साल पहले लापता हुआ था विमान। जी हां दोस्तों, मलेशिया के विमान एम एच तीन सौ को लापता हुए 10 साल हो चुके हैं, मगर इसकी गुत्थी अभी तक सुलझ नहीं पाई है। अब इस विमान को ढूँढने के लिए ब्रिटेन की कार्डिफ यूनिवर्सिटी से जुड़े रिसर्चर ने एक नया दावा किया है। न्यूज वेबसाइट मेट्रो की रिपोर्ट के मुताबिक रिसर्चर ने लापता हुए विमान एम एच तीन सौ सत्तर का पता लगाने के लिए एक नया प्लान तैयार किया है। उनका मानना है कि जहाँ विमान की आखिरी लोकेशन मिली थी वहाँ पर एक बड़ा विस्फोट कर इसकी क्रैश साइट को ढूंढा जा सकता है। दरअसल दोस्तों 8 मार्च 2014 को कुआलालंपुर से दो सौ उनचालीस लोगों को लेकर बीजिंग जा रहा एम एच तीन सौ सत्तर विमान अचानक लापता हो गया था। इस विमान को लेकर मानव इतिहास का सबसे बड़ा अंडर वाटर सर्च अभियान चलाया गया था, लेकिन फिर भी सफलता हाथ नहीं लगी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। नाबालिग पोते को दादा ने बर्थडे पर गिफ्ट की थी लग्जरी कार, पुणे कांड में बड़ा खुलासा। जी हां दोस्तों, पुणे के पोर्श कार हादसे को लेकर लगातार नए नए खुलासे हो रहे हैं। जिस लग्जरी कार से दो युवा इंजीनियर अश्विनी कोष्टा और अनिश अविदिया की मौत हो गई थी, वह कार नाबालिग आरोपी को उसके दादा सुरेंद्र अग्रवाल ने गिफ्ट की थी। सुरेंद्र अग्रवाल के दोस्त अमन वाधवा ने इंडिया टुडे को बताया कि सुरेंद्र ने दो महीने पहले व्हाट्सएप ग्रुप पर लग्जरी कार की एक तस्वीर शेयर की थी, जिसमें कहा गया था कि यह उनके पोते के बर्थडे के लिए गिफ्ट है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, पोर्श कार हादसे के कारण सुरेंद्र अग्रवाल को उसके ड्राइवर गंगाराम को धमकी देने और उसे झूठा दावा करने के लिए मजबूर करने के आरोप में अरेस्ट किया गया कि हादसे के वक्त वह कार चला रहा था। कथित तौर पर गंगाराम को दो दिन तक सुरेंद्र अग्रवाल ने अपने आवास पर कैद करके भी रखा था। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। माउंट एवरेस्ट पर जाम, एक दिन में 200 लोग पहुँचे, भीड़ से बर्फ का हिस्सा ढहा, डेथ जोन में गिरे दो पर्वतारोही, सर्च ऑपरेशन है जारी। जी हां दोस्तों, दुनिया की सबसे ऊँची चोटी माउंट एवरेस्ट पर जाम लग गया है। एक साथ 200 पर्वतारोही 8790 मीटर की ऊंचाई पर साउथ समिट और हिलेरी स्टेम पर पहुँच गए। 8848 मीटर ऊंचाई वाला माउंट एवरेस्ट यहां से 200 फीट की दूरी पर है। भीड़ जमा होने के कारण यहां बर्फ का एक हिस्सा टूट गया। इस दौरान छह पर्वतारोही वहां फंस गए। हालाँकि इनमें से चार लोग रस्सी के सहारे वापस ऊपर आने में कामयाब रहे। वहीं दो पर्वतारोही, एक ब्रिटिश और एक नेपाली, हजारों फीट नीचे गिरकर बर्फ में दब गए। घटना 21 मई की है, जिसका वीडियो अब सामने आया है। चार दिन से बर्फ में फंसे होने के बाद दोनों पर्वतारोहियों की मौत की आशंका जताई जा रही है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। मालदीव के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की कोशिश में भारत, मुइज्जू बोले इससे व्यापार आसान होगा। 2023 में मालदीव का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर था भारत। जी हां दोस्तों, भारत मालदीव के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यानी कि एफटीए शुरू करने की कोशिश में जुटा हुआ है। मालदीव के आर्थिक विकास मंत्री मोहम्मद सईद ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शनिवार को इसकी जानकारी दी। सईद ने कहा कि राष्ट्रपति मुइज्जू ने सभी देशों को यह मौका दिया है। सरकार ज्यादा से ज्यादा देशों के साथ समझौता करना चाहती है जिससे ट्रेड एक्टिविटीज को आसान बनाया जा सके। भारत और मालदीव के बीच पहले से ही South Asia free trade agreement S लागू है। उन्नीस सौ इक्यासी के भारत और मालदीव व्यापार समझौते के तहत जरूरी सामानों के निर्यात को लेकर नियम बनाए गए थे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। Olympic gold medalist Neeraj Chopra को मांसपेशियों में परेशानी, कहा चोटिल नहीं हूं पर ओलंपिक्स से पहले कोई रिस्क नहीं ले सकता। जी हां दोस्तों, भारत के star javelin thrower Neeraj Chopra को ओलंपिक्स से दो महीने पहले मांसपेशियों में परेशानी आ गई। नीरज चोपड़ा ने इंस्टाग्राम पर इसकी जानकारी दी। उन्होंने लिखा कि थ्रोइंग सेशन में हिस्सा लेने के बाद मैंने ऑस्ट्रा गोल्डन स्पाइक टूर्नामेंट में हिस्सा नहीं लेने का फैसला किया है। नीरज चोपड़ा ने लिखा कि मुझे यह समस्या पहले भी रही है, इस स्टेज पर आकर मैं खुद को पुश करता हूं तो ये चोट में बदल सकती है। मैं साफ कर दे रहा हूं कि मैं चोटिल नहीं हूं, पर मैं ओलंपिक्स से पहले कोई खतरा नहीं लेना चाहता। जैसे ही मैं पूरी तरह रिकवर हो जाऊंगा मैं चैंपियनशिप में वापसी करूंगा। आपके सपोर्ट के साथ धन्यवाद। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। अमित शाह बोले, जम्मू कश्मीर में 30 सितंबर से पहले विधानसभा चुनाव होंगे, फिर राज्य का दर्जा देंगे, पांच साल के अंदर यूसीसी लाएंगे, एक साथ चुनाव भी करवाएंगे। जी हां दोस्तों, गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि जम्मू कश्मीर में 30 सितंबर से पहले विधानसभा चुनाव हो जाएंगे, फिर इसके बाद सरकार के वादे के मुताबिक केंद्र शासित प्रदेश को राज्य का दर्जा दे दिया जाएगा। गृह मंत्री ने यह बात शनिवार को देर रात न्यूज एजेंसी पीटीआई को दिए इंटरव्यू में कही। अमित शाह ने छत्तीसगढ़ में नक्सलियों की समस्या से लेकर यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी तक के मुद्दे पर बात की। उन्होंने कहा कि अगले पांच साल में देश में यूसीसी लागू कर दिया जाएगा, देश में एक साथ सभी चुनाव भी करवाए जाएंगे। इसके साथ ही शाह ने कहा कि देश में अगले दो तीन साल में नक्सलियों की समस्या पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। आसमान से बरस रही है आग, राजस्थान में 50 डिग्री पहुंचा तापमान, दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में हीट वेव का अलर्ट। जी हां दोस्तों, पूरे उत्तर भारत में भीषण गर्मी का सितम जारी है। शनिवार को राजस्थान में जहां तापमान 50 डिग्री तक पहुंचा, तो वहीं दिल्ली एनसीआर के शहरों में टेम्परेचर 45 से सैंतालीस डिग्री सेल्सियस के पास रहा। मौसम विभाग ने अभी दो तीन दिन और गर्मी को लेकर अलर्ट जारी किया है। दोस्तों भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी के अनुसार 26 मई को पश्चिमी और पूर्वी यूपी में मौसम गर्म रहेगा। 26 से 28 मई तक यहां गर्म हवाएं चलने का अनुमान है। वेस्टर्न और ईस्टर्न यूपी में लू का अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा दोस्तों दिल्ली में भी अभी गर्मी से राहत के कोई आसार नहीं है। आईएमडी का कहना है कि दिल्ली में रविवार से सूरज के तेवर और सख्त हो जाएंगे। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों के लिए लू का रेड अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा दोस्तों अगले दो से तीन दिन दिल्ली में लू चलने का अनुमान है। हालांकि इस दौरान आसमान साफ रहेगा। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि दोपहर के समय धूल भरी आंधी के साथ 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। दोस्तों बात करें राजस्थान की तो यहां से भी अच्छी खबर नहीं है। यहां के लोगों को भी अभी गर्मी सताती रहेगी। मौसम विभाग का कहना है कि राजस्थान में 26 से 28 मई तक गंभीर लू चलने की संभावना है। यहां पर शनिवार और रविवार को तापमान 48 से 50 डिग्री सेल्सियस के बीच रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा दोस्तों पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ में भी गर्मी ने लोगों को परेशान कर रखा है। यहां भी अगले तीन दिन तक पारा बयालीस से सैंतालीस डिग्री सेल्सियस के बीच में रहने वाला है।
मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पश्चिमी मध्य प्रदेश में रहने वाले लोगों को आज भी लू का सामना करना पड़ सकता है। मौसम विभाग ने बहुत जरूरी होने पर ही घर से बाहर निकलने की सलाह दी है। इसके अलावा दोस्तों, दक्षिण भारत में बारिश ने लोगों की आफत बढ़ा रखी है। आईएमडी ने केरल, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक जैसे कई दक्षिणी राज्यों के लिए 28 मई तक भारी वर्षा की चेतावनी जारी की है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। ईज माई ट्रिप के फाउंडर अब गो फर्स्ट को नहीं खरीदना चाहते। निशांत पिट्टी ने बोली वापस ली। फरवरी में स्पाइस जेट के साथ मिलकर बोली लगाई थी। जी हां दोस्तों, ईज माई ट्रिप के को फाउंडर और सीईओ निशांत पिट्टी ने नकदी संकट से जूझ रही एयरलाइन गो फर्स्ट को खरीदने की अपनी बोली वापस ले ली है। पिट्टी ने कहा कि सावधानी पूर्वक विचार करने के बाद मैंने गो फर्स्ट की बोली से हटने का फैसला किया है। निशांत पिट्टी के मेजोरिटी स्टेक वाली कंपनी बीजीबी ने गो फर्स्ट में हिस्सेदारी खरीदने की इच्छा दिखाई थी। इसके लिए फरवरी में बीजीबी ने स्पाइस जेट के एमडी और चेयरमैन अजय सिंह के साथ मिलकर बोली लगाई थी। BGB Airways private limited Nishant Pitti और अजय सिंह का एक ज्वाइंट वेंचर है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। दिल्ली के बेबी केयर सेंटर का मालिक हुआ गिरफ्तार, सात मासूमों की गई थी जान। जी हां दोस्तों, पूर्वी दिल्ली के बेबी केयर सेंटर में आग लगने की घटना में सात नवजात बच्चों की मौत हो गई थी। बताया जा रहा है कि आग लगने के बाद ऑक्सीजन सिलेंडर में ब्लास्ट होने लगा, जिससे आग तेजी से फैली। वहीं अब इस मामले में दिल्ली पुलिस ने बेबी केयर सेंटर के मालिक को गिरफ्तार कर लिया है। यह दुर्घटना पूर्वी दिल्ली के विवेक विहार में शनिवार रात को हुई थी, जिसमें कई नवजात घायल हो गए थे। दोस्तों, बताया जा रहा है कि भीषण आग ने पूरी इमारत को अपनी गिरफ्त में ले लिया था और रॉकेट की तरह गोले आसमान में उड़कर चारों तरफ फैल रहे थे। अस्पताल के मालिक की पहचान नवीन किच्ची के रूप में हुई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। सिंगापुर के बाद कतर एयरवेज की फ्लाइट टर्बुलेंस में फंसी, छह क्रू मेंबर समेत बारह घायल, विमान दोहा से डबलिन जा रहा था। जी हां दोस्तों, कतर एयरवेज के विमान में एयर टर्बुलेंस में फंसने का मामला सामने आया है। दोहा से डबलिन जा रही कतर एयरवेज की flight Q R zero one seven रविवार छब्बीस मई को टर्बुलेंस में फंस गई। इस घटना में छह क्रू मेंबर्स समेत बारह लोग घायल हो गए। विमान का टर्बुलेंस से सामना तुर्की के ऊपर से उड़ान भरते वक्त हुआ। दोस्तों, कतर एयरवेज ने सीएनएन को दिए बयान में कहा कि विमान सुरक्षित रूप से डबलिन में उतर गया। कुछ यात्रियों को मामूली रूप से चोटें आई है, उनका इलाज किया जा रहा है। इससे पहले 21 मई को सिंगापुर की फ्लाइट टर्बुलेंस में फंस गई थी, जिसमें एक शख्स की मौत हो गई थी और 30 से ज्यादा लोग घायल हो गए थे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। ऋषि सुनक बोले, चुनाव जीते तो आर्मी सर्विस अनिवार्य करेंगे। कहा, नेशनल सर्विस रूल वापस लाएंगे, इसमें 18 साल के युवाओं को ब्रिटिश आर्मी ज्वाइन करना जरूरी। जी हां दोस्तों, ब्रिटेन में नेशनल सर्विस अनिवार्य हो सकती है। प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने घोषणा करते हुए कहा कि आने वाले समय में अगर कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार बनती है तो नेशनल सर्विस रूल वापस लाएंगे, इससे राष्ट्रीय भावना पैदा होगी। ब्रिटिश मीडिया द गार्जियन के मुताबिक मैंडेटरी नेशनल सर्विस के तहत 18 साल के टीनेजर्स को एक साल के लिए मिलिट्री ज्वाइन करनी होगी या फिर साल में 25 दिन पुलिस या नेशनल हेल्थ सर्विस एनएचएस जैसे समुदाय संगठनों में वॉलंटियर बनना होगा। इसके लिए सरकार हर साल छब्बीस पॉइंट उनचास हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी। सुनक ने यह बात 25 मई को वे एक इलेक्शन कैंपेन के दौरान कही। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। कांस में पहली बार भारतीय फिल्म को ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड मिला। सम्मान पाने वाली पहली भारतीय निर्देशक बनी पायल कपाड़िया। देश को मिले कुल चार अवार्ड। जी हाँ दोस्तों, शुक्रिया कांस फिल्म फेस्टिवल हमारी फिल्म को यहाँ प्रीमियर करने के लिए। प्लीज एक और भारतीय फिल्म के लिए हमें अगले तीस वर्षों तक इंतजार न कराइए। शनिवार को सतहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल के मंच पर यह कहते हुए Indian film maker Payal Kapadia ने समारोह का दूसरा सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड हासिल किया। पायल की film all we imagine as light को यहाँ ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड से नवाजा गया। इसके साथ ही पायल यह अवार्ड अपने नाम करने वाली पहली भारतीय फिल्म मेकर बन गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। पीएम मोदी ने चक्रवाती तूफान रेलम को लेकर की अहम बैठक। आठ लाख बांग्लादेशियों को कंक्रीट के घरों में पहुंचाया गया। जी हां दोस्तों, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने शनिवार को गंभीर चक्रवाती तूफान रेमल को लेकर अलर्ट जारी किया था। वहीं आज रविवार को आईएमडी ने इसके अपडेट को लेकर सोशल मीडिया साइट एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया। पोस्ट में आईएमडी ने कहा कि साइक्लोन रेमल का पाथ उत्तरी बंगाल की खाड़ी पर सागर द्वीप समूह के दक्षिण पूर्व में लगभग 290 किलोमीटर, खेपुपारा बांग्लादेश के दक्षिण पूर्व में 300 किमी और केंगिंग के दक्षिण पूर्व में 220 किलोमीटर पर है। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने चक्रवाती तूफान रेलम से निपटने को लेकर की गई तैयारियों की समीक्षा के लिए रविवार को बैठक बुलाई गई। बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री ने की। चक्रवाती तूफान के बांग्लादेश और इसके पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल के बीच के समुद्र तटों पर करीब आधी रात को दस्तक देने की आशंका है। वहीं दोस्तों, शीर्ष सरकारी आपदा अधिकारियों ने कहा कि रविवार को कम से कम आठ लाख बांग्लादेशी अपने तटीय गांवों को छोड़कर अंदर की ओर कंक्रीट के तूफान शेल्टर की तलाश में चले गए, क्योंकि निचले इलाकों में रहने की वजह से यह देश चक्रवात आने पर समंदर की लहरों से बुरी तरह प्रभावित होता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। दुबई और अबू धाबी एयरपोर्ट पर भारतीय पर्यटकों के लिए नियम हुए सख्त। अब बैंक अकाउंट में साठ हजार रुपए रिटर्न टिकट होना हुआ जरूरी। जी हां दोस्तों, संयुक्त अरब अमीरात यूएई ने हवाई यात्रा करने वाले भारतीय यात्रियों के लिए नियम में बदलाव की घोषणा कर दी है। अब नियम और भी सख्त कर दिए गए हैं। नए नियमों के मुताबिक दुबई अबू धाबी जाने वाले पर्यटकों के बैंक अकाउंट में साठ हजार रुपये या उनके पास क्रेडिट कार्ड और रिटर्न टिकट होना जरूरी होगा। इन दोनों शर्तों को पूरा न करने वाले यात्रियों को दुबई और अबू धाबी एयरपोर्ट से ही वापस भारत भेज दिया जाएगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक हाल ही में रिटर्न टिकट न होने की वजह से दस भारतीयों को यूएई से भारत डिपोर्ट किया गया है। यूएई इमिग्रेशन का कहना है कि नए नियमों के जरिए टूरिस्ट वीजा के दुरुपयोग को रोका जा सकता है। दरअसल कुछ ऐसे मामले सामने आए हैं जहां लोग टूरिस्ट वीजा पर दुबई और अबू धाबी जाते हैं और वहां काम करने लग जाते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों के पास दुबई और अबू धाबी से लौटने के पैसे नहीं होते, इस वजह से उन्हें डिपोर्ट किया जाता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। भारत पे और फोन पे ने सुलझाया ट्रेडमार्क विवाद। दोनों कंपनियों के बीच पे शब्द के इस्तेमाल को लेकर पिछले पांच साल से विवाद चल रहा था। जी हां दोस्तों, डिजिटल पेमेंट कंपनियों भारत पे ग्रुप और फोन पे ग्रुप ने पीई यानी कि पे शब्द के इस्तेमाल को लेकर लंबे समय से चल रहे कानूनी विवाद को सुलझा लिया है। दोनों कंपनियों ने ज्वाइंट स्टेटमेंट में इस बात की जानकारी दी। इस विवाद को उन्होंने सुलझाकर आगे बिजनेस पर फोकस करने का फैसला किया है। स्टेटमेंट में कहा गया है कि भारत पे और फोन पे ने लंबे समय से चले आ रहे सभी ट्रेडमार्क विवादों को सुलझा लिया है। भारत पे और फोन पे के स्टेटमेंट के अनुसार अगले कदम के रूप में दोनों कंपनियों ने ट्रेडमार्क रजिस्ट्री में एक दूसरे के खिलाफ सभी विरोधों को वापस लेने के लिए पहले ही कदम उठाया है, जिससे उन्हें अपने संबंधित ट्रेडमार्क के रजिस्ट्रेशन के साथ बढ़ने में मदद मिलेगी। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्रिकेट कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि क्रिकेट कौन से देश का राष्ट्रीय खेल है तो जल्दी से उस देश का नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।